सूफी रंग साथ सोश्यासी चैनल में आप सभी दोस्तों का हार दिख स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर हम पीर बबा को मानते हैं तो हमारे अगर घर में साँप आए तो उसका क्या संकेत होता है घर में साँप आने का क्या मतलब होता है इसी के बारे में बात करेंगे सो आप सभी से बिंती है इस वीडियो को पूरा जरूर देखे और इस चैनल को भी जरूर सब्स्राइब करें प्यारे दोस्तों अगर आपके भी घर में कभी कबार साँप आया है आपने अपने घर में किसी साँप को देखा है तो उसका क्या मतलब होता है अगर हमारे घर में सांप आए तो इसका दो जा तीन संकेत होते है अगर तो आपका घर खेतों में है जा गाओं के बाहर है अगर आपके आसपास खेत है जा जंगल की तरह जमीन है फिर सांप घर में आ जाए तो दूसरी बात है, अगर आप ऐसी जगा पर रहते हैं, जहां पर सांप का आना सम्भव है, सांप घर में नहीं आ सकता, आपके आसपास पूरी सापसफाई है, आसपास भी नेकों घर हैं, फिर भी सांप घर में आएं, तो इसके दो मतलब होते हैं पहला, अगर आप पीर बाबा को मानते हैं, आपका विश्वास, आपका जकीन, आपका अकीदा, आपकी श्रदा, अगर पीर बाबा पर बहुत है, आप हर रोज पीर बाबा के चिराग रोशन करते हैं, हर रोज उनकी सेवा करते हैं, उनके नाम पर दान उन्ने करते हैं, तो फिर आपके घर में आपके पीरो मुर्षद भी इस रूप में आ सकते हैं क्योंकि हमारे पीरो मुर्षद भी अक्सर इस रूप में हमें दर्शन देने आते हैं जो लोग दिल से सचे होते हैं जिनकी नियत साफ होती है जो शलकप्ट नहीं करते जो लोग दूसरों का हक नहीं मारते किसी का दिल नहीं दुखाते ऐसे लोगों को पीर बाबा ऐसे रूप में आकर दर्शन देते हैं जो लोग नाग देपता की पूजा करते हैं बर्मी में कच्छी लसी डालते हैं उनको याद करते हैं तब भी बै इसी रूप में आपको घर में आकर दर्शन देंगे दूसरा अगर कोई आप पर काला जदू टोना करना चाहता है जा कर रहा है तो इस रूप में भी काली शक्तियां आपके घर में आती हैं बलैक मैजिक जिसे हम काला जदू टोना कहते हैं अगर कोई हमारे घर में करे जा ह तो बुरी शक्तियां इस रूप में भी हमारे घर में आ जाती हैं और हमारा नुकसान हो जाता है। अगर आप पीर बाबा को पूरी श्रद्दा से जिकीन विश्वास के साथ मानते हैं तो फिर आप पर काला जादू टोना नहीं हो सकता। आपके घर में बुरी शक्तियां के रूप में साथ नहीं आ सकता। अगर आप थोड़ा कम मानते हैं चुगली निंदिया बुराई भी करते हैं दूसरों का हक भी मारते हैं और जिन्दगी में ने को गालत काम करते हैं तो फिर आप पर काला जादू टोना भी हो सकता है और इस रूप में काली शक्तियां घर में भी आ सकती हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि काली शक्तियों के रूप में सांप हमारे घर में आते हैं तो हम इसे रोक सकते हैं हम पीरो मुर्षद के रहमो करम से एक शुद्ध ओरिजनल घर का तैयार किया हुआ गुगल धूप बनाते हैं जिसे घर में करने से घर में काला जादू टोना बुरी बला बुरी निगा बद्धवा पनोती गरीबी बिमारी कलेश घर में नहीं आते घर में सदैव सुक शांती रहती है और जिससे पीर बाबा का पहरा हमारे घर में हो जाता है बै धूप 13 से 14 अलग अलग चीजे मिला कर कम से कम 6 घंटों में उसे तैयार किया जाता है उस धूप को कैसे तैयार किया जाता है यह वीडियो आज शाम 7 बजे सुल्तान माल्टी मीडिया 786 चैनल पर आ जाएगी आप उसे देख लना अगर आप बैस सिद्ध किया हुआ असली ओरिजनल गूगल धूप घर में मगवाना चाहते हैं चाहे आप कहीं से भी हो हम आपको आपके घर में गूगल धूप भीज देंगे उसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा वहाँ पर जाकर आप हमें मेसिज करें गूगल धूप तो हम आपको आगे की जानकारी दे देंगे बै असली ओरिजिनल गूगल धूप है जिससे घर में कभी कोई किसी तरह की दिक्त परिशानी नहीं आती और आप सुल्तान मल्टी मीडिया सासोश्यासी इंस्टाग्राम आईडी है वहाँ पर सर्च कर कर भी हमें मेसिज कर सकते हैं सोजे दो मुखे करन होते हैं घर में सांपाने के अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके पीरो मुर्शद है वह हमें दर्शन देने आए हैं तो उस समय आप घबराएं नहीं कुछ गल्थ काम ना करें बस अपने पीरो मुर्शद को याद करें और उनके आगे दुआ करें कि अगर आप आए हैं हमारे घर में तो आपका सवागत है आप हमारे घर से दुख तकलीब परेशानी गरीबी बिमारी इकलेश को खतम करें और हम पर अपना रहमों करम करें थोड़े दिन की बात है हमारे घर में भी एक सांप ऐसे ही आया था पिछले क्रीब एक डेड़ महीने की बात है हमने उसके आगे दुआ की बस जैसे ही हमने दुआ की कस्म की बात है जैसे ही हमने दुआ की बै बापिस मुड़े और मेन गेर से अपने आप बाहर चले गए हमने कुछ भी नहीं करना पड़ा अगर आपको लगता है कि आपके पीरो मुर्शद हैं तो समय दवा करें अपनी ग्रीबी, बेबसी, पनौती, जदू टूने को खत्म करें क्लेश बिमारी को खत्म करें, ऐसी दवा करें और आपके पीरो मुर्शद को याद करें तो बै अपने आप ही चले जाएंगे सो जए दो मुखे कारन होते हैं साफ हमारे घर में आता है सो इस वीडियो को शेयर करें इन बातों पर गौर करें आपके पीरो मुर्शद आप पर रहमत करें जे हमारी दिल से दुआ है और अगर आप हमसे गुगग धूप मगाना चाहते हैं ओरिजिनल घर का तैयार किया हुआ तो आप इंस्टाग्राम आइडी पर सुल्तान मल्टी मीडिया सासोश श्यासी जे सार्च करें और हमें डियम करें या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम आइडी का लिंक मिल जाएगा बहां से भी आप डियम हमें मैसिज कर सकते हैं सो एक बार बैद धूप भी अजमाए आपकी सभी परिशानिया खत्म हो जाएंगी और आपके बिगडे हुए काम भी बन जाएंगे सो हमारी भी दिल से दुआ है कि आपके पीरो मुर्चद आपकी सभी परिशानियों को खत्म फरमाए आपको कभी कोई दिक्कत नाए आपको गरीबी, काला जादू टोना, कलेश, बिमारी कभी परिशान ना करें और आप पर आपके पीरो मुर्चद की हमेशा निगा और रहमत रहें आप भी कोशिश करें कि हमसे कभी कोई गल्त काम ना हो कभी किसी का दिल ना दुखा हो और सदैब अच्छे काम करें, अपने माबाप की सिवा करें और अपने पीरो मुर्चद के लिए समय जरूर निकालें तो जिन्दगी में हर खुशी आपके कदमों में होगी